लोकसभा 2019 की तैयारियों में सभी पार्टियां अपना दमखम लगा रही हैं। वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री श्री प्रकाश जायसवाल kanpur पहुंचे। इस दौरान उन्होंने भगवान हनुमान की पूजा-अर्चना की और हनुमान जी पर हो रही राजनीति को बंद करने की गुजारिश की। उन्होंने कहा कि लोग अपने स्वार्थ के लिए भगवान हनुमान के नाम पर गंदी राजनीति कर रहे हैं। वहीं कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने पोस्टर और बैनरों को लेकर देश की सियासत से हनुमान जी को दूर रखने की अपील की। पूर्व मंत्री ने कहा कि भगवान को जाति के नाम पर जो लोग बांट रहे हैं वह गलत है। जिन लोगों ने राम को बांटा वही था, वही लोग आज हनुमान को बांट रहे हैं।
भगवान भगवान को जात के नाम पर नहीं बांटना चाहिए। भगवान श्रद्धा और आस्था का विषय होते हैं। उनको जात में बांटने की जो लोग कोशिश कर रहे हैं, उन लोगों ने ही राम को भी बांटा और आज हनुमान को बांटने पे आमादा है। निश्चित रूप से राजनीति कर रहे हैं।
आपको बता दें कि भगवान हनुमान को लेकर इन दिनों सियासत की रोटियां खूब सेकी जा रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं भगवान हनुमान को बांटकर लोगों की आस्था के साथ खिलवाड़ करने का काम किया जा रहा है। देखना होगा इस घिनौनी राजनीति को कब तक बंद किया जा सकता है। Punjab Kesari टीवी के लिए kanpur से अमरीश त्रिपाठी की रिपोर्ट।